Hello everyone, welcome to my YouTube channel GeographicALLY. आज की इस वीडियो में हम लोग ट्राइब्स डिस्कस करेंगे और ट्राइब्स में हम लोग Eskimo ट्राइब को डिस्कस करेंगे। Eskimos कहाँ पाए जाते हैं, इनकी टेरिटरी क्या है, इनका हैबिटेट क्या है, इनका फिजिकल एनवायरनमेंट क्या है और इनकी सोसाइटी क्या है, इन सब चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे। अच्छा, मेन वीडियो स्टार्ट होने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि ह्यूमन ज्योग्राफी के बहुत सारे टॉपिक्स के बारे में मैंने वीडियो बनाई है और बहुत सारे टॉपिक्स के वीडियो मैं बनाने वाला हूं। सो, अगर आपको ह्यूमन ज्योग्राफी पढ़नी है और डिटेल में तो आप मेरे प्लेलिस्ट खोल लीजिएगा ह्यूमन ज्योग्राफी की, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, और उससे आप सारे ह्यूमन ज्योग्राफी के टॉपिक्स को देख सकते हैं, समझ सकते हैं। Okay, so let's start with the general information और general introduction about the Eskimos. Eskimos are also known as Inuits और Eskimo का जो लिटरल मीनिंग है, Eskimo वर्ड का जो मतलब है वो है ईटर्स ऑफ रॉ मीट, मतलब कच्चे मांस को खाने वाले लोग। और यूनिट का मतलब होता है रियल पीपल। ज़्यादातर हम लोग Eskimo के नाम से ही जानते हैं इनको, सो हम लोग पूरी वीडियो में Eskimo वर्ड ही यूज़ करेंगे। अब Eskimo के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट बात कि इनका ह्यूमन बिहेवियर जो है ये लार्जली कंट्रोल्ड बाय इन्वायरमेंट है। मतलब जहाँ पर ये Eskimos रह रहे हैं वहाँ पर इन्वायरमेंट कैसा है वो उनके बिहेवियर को डिटरमाइन करता है। और पूरा बिहेवियर जो Eskimo का होता है, कैसे रहना है, क्या खाना है, क्या पीना है, क्या पहनना है, वो टोटली इन्वायरमेंट कंट्रोल करता है। ओके, Eskimos की सेमी नोमैटिक लाइफ होती है। नोमैटिक लाइफ मतलब ऐसे लोग जो लोग एक जगह स्थिर नहीं रहते हैं, हंटिंग के लिए या बिजनेस के लिए या ऑक्यूपेशन के लिए, वो एक जगह से दूसरी जगह तक मूव करते हैं, माइग्रेट करते हैं। सेमी नोमैटिक मतलब जो लोग कभी कभी नोमैटिक लाइफ फॉलो करते हैं। Eskimos are still in their primitive age of development. इसका मतलब ये है कि जो Eskimos हैं इनका डेवलपमेंट बहुत प्राचीन है, इनका डेवलपमेंट हुआ ही नहीं है, because ये ऐसे इन्वायरमेंट में रहते हैं कि जो कि फेवर ही नहीं करता है इनके डेवलपमेंट को। और ये जो Eskimos होते हैं इनका फूड, क्लोथिंग, शेल्टर और टूल्स क्या हैं और सोशल इकोनॉमिक लाइफ और कल्चर, ये सारी चीज़ें इन्वायरमेंट ही डिटरमाइन करता है और इन्वायरमेंट से ही इन्फ्लुएंस होती हैं। अब हम लोग देखते हैं कि जो Eskimos हैं इनकी टेरिटरी क्या है, ये कहाँ पर पाए जाते हैं। Eskimos are generally confined in the Arctic tundra, which is a treeless area encircling the North Pole. मतलब जो Eskimos हैं ये आर्कटिक रीजन में पाए जाते हैं, जो कि आर्कटिक सर्कल के अराउंड रीजन है, नॉर्थ पोल के अराउंड रीजन है, वहाँ पर इन Eskimos की टेरिटरी है। जैसे कि आप मैप में देख सकते हैं, हैबिटेट है Eskimos का कौन कौन सी कंट्रीज़ में है सीमित है। यूएसए मतलब अलास्का वाला पोर्शन, कनाडा, ग्रीनलैंड, रशिया। तो ये मेजर कंट्रीज़ हैं जहाँ पर ये Eskimos का हैबिटेट है, इनकी टेरिटरी है और Eskimos ज़्यादातर यहीं पर रहते हैं। सो, हम लोग देखते हैं कि Eskimos का फिजिकल एनवायरनमेंट कैसा होता है। तो इनका एनवायरनमेंट जो है एकदम ट्री लेस एरिया, मतलब बिल्कुल भी पेड़ यहाँ पर पाए नहीं जाते हैं, बड़े बड़े पेड़ यहाँ पर पाए नहीं जाते हैं। साथ ही साथ इनके जो एरिया है यहाँ पर लंबे टाइम तक विंटर्स में डार्कनेस रहती है, मतलब अंधेरा रहता है, और जो समर्स होती हैं इनकी, मतलब गर्मियाँ होती हैं, वो बहुत कम टाइम के लिए होती हैं। उसके बाद ये जो विंटर्स होते हैं इन Eskimos के एरिया में, ये सात से आठ महीने तक चलते हैं। और ये जो विंटर्स होते हैं, मतलब जो ठंडक का मौसम होता है, ये बहुत ही सीवियर होता है, बहुत ही गंभीर होता है।
और सात से आठ महीने तक, मतलब जब तक विंटर्स चलते हैं तब तक ये फ्रोज़न रहता है, मतलब एकदम जमा हुआ, बर्फ़ से एकदम ढका हुआ ये पोर्शन रहता है। लेकिन यहाँ के इस टेम्परेचर से Eskimos ने अपने आप को अडॉप्ट तो कर लिया है, लेकिन एक्चुअली जो Eskimos हैं यहाँ पर इनको सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है जो स्टॉर्म्स और ब्लिजार्ड्स आते हैं। मतलब जो तूफान आ रहे हैं यहाँ पर, स्नो स्टॉर्म्स आते हैं, उसकी वजह से जो Eskimos है इनकी जो नर्वस सिस्टम है और थर्मल बैलेंस है इनका बॉडी का एकदम गड़बड़ हो जाए, जिसकी वजह से इनकी लाइफ को नुकसान पहुंचता है। सो, एक तरीके से देखा जाए तो विंटर्स इनके लिए ख़तरनाक नहीं है, लेकिन विंटर्स में जो स्टॉर्म्स और ब्लिजार्ड्स आ रहे हैं वो इनकी बॉडी के लिए बहुत ख़तरनाक होते हैं। और यहाँ पर रेन और स्नोफॉल बहुत कम होती है, लेकिन यहाँ पर सात से आठ महीने तक स्नो जमी हुई रहती है, बर्फ़ जमी रहती है, because इनका लैटिट्यूड की वजह से ये पोलर रीजन से पाए जाते हैं, इस वजह से छः महीने की डार्कनेस होती है। Because जब सन सदर्न हेमिस्फेयर पर ओवरहेड है तब नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में जो पोलर एरिया है, आर्कटिक रीजन है, वहाँ पर छः महीने की डार्कनेस हो जाती है। ओके, हम लोग देखते हैं इस एरिया में Fauna कैसा पाया जाता है। Fauna मतलब यहाँ पर जीव जंतु कैसे मिलते हैं, कैसे जीव जंतु यहाँ पर पाए जाते हैं। क्योंकि यहाँ पर बहुत ठंडी होती है, इस वजह से जितने भी जीव जंतु यहाँ पर रहते हैं उन्होंने उस टेम्परेचर को, उस ठंडे टेम्परेचर को अपनी बॉडी से अडॉप्ट कर लिया है। सो उनको कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर रहने के लिए नहीं होती है। फिर जो ठंडे खून वाले जानवर होते हैं वो तो इस ठंडे एनवायरनमेंट में अपनी बॉडी को अडॉप्ट कर लेते हैं because they are originally cold blooded animals. लेकिन जो वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं, खास करके जो मैमल्स होते हैं, मैमल्स मतलब स्तनधारी, ऐसे वार्म ब्लडेड एनिमल्स, इनको नेचर ने इतने ठंडे टेम्परेचर को अडॉप्ट करने के लिए थिक फर मतलब मोटी चमड़ी प्रोवाइड की है, जिसकी वजह से ये अपने बॉडी को उस टेम्परेचर के अकॉर्डिंगली अडॉप्ट कर लेते हैं। Prominent mammals are Arctic hare, Arctic foxes and snowy owl. Polar bears, elks, reindeer, geese, ducks, ये सब जानवर भी वहाँ पर दिखाई देते हैं। और इन्हीं जानवरों को इंसान, साथ ही साथ वॉल्वरिन, वॉल्वरिन एक मांसाहारी जानवर होता है, तो इंसान और ये वॉल्वरिन दोनों ही ये इन सब जानवरों को हंट करते हैं, इनका शिकार करते हैं और इनको खा जाते हैं। सो, साथ ही साथ यहाँ पर जो सी मैमल्स हैं, यानी कि जो समुद्री स्तनधारी जानवर हैं, उसमें से दो बहुत ही मेन हैं, पहला है सील, दूसरा है वॉलरस। तो अब हम लोग रेशियल फीचर्स देखते हैं Eskimos के। Eskimos जो हैं मंगोलाइड्स बाय रेस हैं, इनका रेस क्या है, मंगोलॉइड्स। ये शॉर्ट स्टैचर्ड होते हैं, मतलब इनकी हाइट छोटी होती है, फ्लैट बट नैरो फेस, छोटी नाक, yellow to brown skin colour and coarse and straight black hairs. ये सब इनकी फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि इनके रेसेस को डिफाइन करती हैं। Eskimos के जो कपड़े होते हैं वो बारहसिंघा के खाल और उसके फर से बनते हैं। और एस्किमो जो ट्राइब है उसका बहुत ही स्ट्राइकिंग फीचर है कि 8000 किलोमीटर का अक्रॉस इनका हैबिटेट फैला हुआ है और इस पूरे एरिया में इनका जो कल्चरल, सोशल और इकोनॉमिक पैटर्न है हर जगह इस पूरे एरिया में ऑलमोस्ट एक जैसा पाया जाता है। सो, ये एक बहुत ही स्ट्राइकिंग फीचर है जो हम लोग एस्किमो कल्चर में देखते हैं। मेन डायलेक्ट्स यानी कि जो भाषाएं एस्किमोस की हैं वो हैं यूनिपिक और यूपिक। ये दो मेन भाषाएं हैं। यूनिपिक जो है वो ग्रीनलैंड और वेस्ट अलास्का में बोली जाती है और यूपिक जो है वो साउथ वेस्ट अलास्का और साइबेरियन रीजन में बोली जाती है। अब एस्किमो का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कल्चरल एलिमेंट है इग्लू। तो इग्लू क्या होता है? इग्लू जो है वो स्पेशल हाउसेज हैं जिनको हम लोग स्नो हाउस भी बोलते हैं, जिनको हम लोग स्नो के ब्लॉक्स यानी कि स्नो के जो ईंट होते हैं उससे बनाए जाते हैं। ज़्यादातर जो माइग्रेटरी एस्किमोज होते हैं, जो एस्किमोज ऐसे एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट कर रहे हैं जनरली वो एस्किमोज को बनाते हैं और वो इस एरिया में, इस एस्किमो में रहते हैं। अच्छा, ये Igloos बनाए कैसे जाते हैं? जो स्नो होती है वहाँ पर इकट्ठा होते होते वो बहुत ही थिक स्नो हो जाती है, जिसकी वजह से वहाँ पर स्नो पाइल्स डेवलप हो जाती हैं। अब उन पाइल्स ऑफ स्नो को आइवरी नाइफ से कट करके ब्रिक्स बनाए जाते हैं और उन ब्रिक्स को यूज़ करके ये एस्किमोस का डेवलपमेंट या कंस्ट्रक्शन होता है, जो कि ज़्यादातर माइग्रेटरी एस्किमोस करते हैं। अब एस्किमोस की सोसाइटी के बारे में बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। एस्किमोस जो प्राइमरीली हैं वो हंटर्स ऑफ मैरीटाइम मैमल्स हैं, जैसे कि सील, वॉलरस, इन सब जानवरों को ये लोग खाते हैं, उनका हंटिंग करते हैं, फिर इन्हीं जानवरों को वो खाते हैं और इनकी जो खाल होती है उसको एज अ क्लोथ यूज़ करते हैं। साथ ही साथ सोसाइटी इनकी पेट्री लीनियल सोसाइटी है। पेट्री लीनियल सोसाइटी मतलब पितृवंशीय सोसाइटी, जहाँ पर जो ओल्डेस्ट पर्सन है, जो सबसे बूढ़ा इंसान है, वो सबसे ज़्यादा रिस्पेक्ट पाता है। साथ ही साथ ये जो oldest person of the family होता है, इसकी काफ़ी अथॉरिटी होती है फैमिली मेम्बर्स के ऊपर। सारे डिसीजंस फैमिली के यही लेता है जो ओल्डेस्ट पर्सन होता है, जैसे कि कहाँ पर हंटिंग करने जाना है, हंटिंग में क्या करना है, और जो हंटिंग पे कर, लोग करने जाते हैं और जो वो हंट करके लाते हैं, वो सारा जो हंट करके लाए हैं, जितना भी एनिमल्स हंट करके लाए हैं, वो सारे उस ओल्डेस्ट पर्सन को हैंड ओवर कर देते हैं। और फिर जो वो ओल्डेस्ट पर्सन है उसकी वाइफ जनरली उस सामान को फैमिली मेम्बर्स में डिस्ट्रीब्यूट करती है। तो कहने का मतलब ये है कि इनकी जो सोसाइटी होती है, इनकी जो फैमिली होती है, इसमें ओल्डेस्ट पर्सन की सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। सबसे एबलेस्ट पर्सन मानते हैं जो ओल्डेस्ट पर्सन होता है। जो यंग मैन होते हैं यानी कि जो नौजवान होते हैं, उनको बहुत ही रिगरस मतलब बहुत कठोर ट्रेनिंग दी जाती है, because उनको इतने हार्श कंडीशंस में, इतने कोल्ड कंडीशंस में जाके हंटिंग करनी है, जो कि बहुत ही एक मुश्किल और बहुत ही एग्जॉस्टिंग काम होता है। समर्स में यानी कि जो छोटे मोटे समर्स होते हैं जुलाई से सितंबर के बीच में, यहाँ पर बहुत सारे एस्किमो के जो बैंड्स होते हैं वो एक साथ इकट्ठे होते हैं और त्यौहार मनाते हैं, खुशियाँ मनाते हैं। फेस्टिवल और सेरेमनी से बेसिकली होता क्या है, होते हैं यंग मैन होते हैं, ये आपस में लड़ते हैं, खेल कूद होता है, मतलब अपनी ताकत का प्रदर्शन करते हैं, और मैजिशियंस के बीच में यानी कि जादूगरों के बीच में आपस में मैजिकल पावर्स का कंपटीशन भी होता है। एस्किमो कल्चर का जो कॉमन एलिमेंट्स हैं वो है bow, arrow, salmon spear, large open boats, snow shoes, tailor clothing etcetera.
ये सब चीज़ें एस्किमो के कल्चर में कॉमनली देखी जाती हैं। साथ ही साथ एस्किमो जो होते हैं ये साइलेंट ट्रेड को भी प्रैक्टिस करते हैं। उसके बाद जो एस्किमो की जो ट्रेडिशनल एक्टिविटीज़ होती हैं वो टोटली एनिमल लाइफ पे डिपेंड करता है, because ये क्या खाएंगे, क्या पहनेंगे और क्या जलाएंगे, सब कुछ टोटली एनिमल्स पे डिपेंड करता है। इसलिए एनिमल लाइफ जो एस्किमोज की ट्रेडिशनल लाइफ होती है उसको बहुत ज़्यादा डिटरमाइन करती है। साथ ही साथ एस्किमो में कभी आज तक वॉर्स या दंगे या लड़ाई फसाद सुनने को कभी नहीं मिला। और the struggle of life is greater among the Eskimos than among any other people. ये बात बिल्कुल सच है कि जो इनका लाइफ स्ट्रगल है वो बहुत ज़्यादा है। और मैं तो कहूँगा कि जितनी भी ट्राइबल एरियाज़ हैं, जितने भी लोग रहते हैं, सबसे ज़्यादा स्ट्रगल लाइफ इन एस्किमोज की देखी जाती है। इसका मैं आपको बहुत छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ कि जब बहुत ही ज़्यादा हार्श कंडीशंस हो जाती हैं इस एरिया में और उन लोगों के पास खाने को कुछ नहीं बचता है, सो फिर क्या होता है, ऐसा पर्सन जो कि डिसेबल है या ऐसा पर्सन जो सोसाइटी पे एक बर्डन है या वो कोई बूढ़ा इंसान, वो डिसाइड करता है कि मैं अब सुसाइड करूँगा और जो मेरा फ्लैश होगा उसको यूज़ करके बाकी लोगों का पेट भरा जाएगा और वो ज़िंदा रहेंगे। सो इस एग्जाम्पल से आप समझ सकते हैं कि कितना स्ट्रगल है इनकी लाइफ में। और ये जान भी इतना आसानी से नहीं देते हैं। ये लोग मतलब बर्फ़ में बर्फ़ गिर रही होती है और ये नंगे पैर निकल जाते हैं, चलने लगते हैं वहाँ बर्फ़ पे। फिर एक टाइम पे जब थोड़ा चलते हैं उसके बाद अपनी बॉडी को नेकेड कर देते हैं, जिसकी वजह से इतना ठंडा, इतना ठंडी टेम्परेचर की वजह से उनकी ब्लड वेसल्स फ्रीज हो जाती हैं और उनकी मौत हो जाती है। फिर उसके बाद एस्किमोज में चोरी चकारी जैसा आज तक कुछ सुनने को नहीं मिला है। यहाँ पर मैरिजेस अरेंज्ड मैरिज होती हैं, प्री अरेंज्ड मैरिज होती हैं। और जो इनकी सोसाइटी का सोच है वो ये है कि मैरिज विदाउट लव, मतलब लव जो है वो शादी के तीन चार महीने बाद होता है। तो सोसाइटी is monogamous. Monogamous मतलब एक इंसान एक ही बार शादी करता है, पॉलीगेमस नहीं। जैसे बहुत सारी ट्राइब्स में एक आदमी तीन चार औरतों से शादी कर लेता है, सो यहाँ पर ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर जो लोग हैं वो सिर्फ मोनोगेमी को फॉलो करते हैं। फिर जब ठंडियों में वुड की अवेलेबिलिटी नहीं होती है because उनको आग जलानी होती है सो that वो अपनी बॉडी को वार्म कर सकें, तो जब वुड नहीं अवेलेबल होता है तो एनिमल फैट मतलब चर्बी को यूज़ करते हैं वो लोग आग जलाने के लिए। उसके बाद जो रेनडियर और कैरिबो की जो स्किन होती है, कैरिबो भी एक जानवर होता है, इसकी स्किन जो है वो एस्किमो का क्लोथिंग प्रोवाइड करती है, मतलब कपड़े प्रोवाइड करती है। और जो कपड़े हैं ये इनकी खाल से सिले जाते हैं जो कि वहाँ की औरतें सिलती हैं। फिर अपनी आंखों को ये स्नो ब्लाइंडनेस से बचाने के लिए स्लिट गॉगल्स पहनते हैं जो कि आइवरी से बना होता है। ट्रैवलिंग के लिए ये लोग स्लेज को यूज़ करते हैं। स्लेज जनरली डॉग की टीम चलाती है, मतलब कुत्तों की एक टीम स्लेज को ड्रॉ करती है, खींचती है। और कभी-कभी रेनडियर्स भी यानी कि बारहसिंघा को भी यूज़ किया जाता है स्लेज को खींचने के लिए। बेसिकली जब Eskimos को लार्ज डिस्टेंस ट्रैवल करना होता है, माइग्रेट करना होता है, तो वो रेनडियर्स को यूज़ करते हैं, because reindeers वाला जो स्लेज होता है वो थोड़ा धीरे चाल पे चलता है। लेकिन अगर उनको हंटिंग पे जाना होता है तो ये लोग डॉग ड्रिवन स्लेज यूज़ करते हैं। मतलब जब एक टीम ऑफ डॉग वो स्लेज को खींचते हैं ताकि वो बहुत तेज़ दौड़ता है, इसकी वजह से वो आसानी से हंटिंग कर सकते हैं। लेकिन अब पिछले कुछ दशकों से जो Eskimos हैं ये मॉडर्न वर्ल्ड से भी थोड़ा अटैच होने लगे हैं, इन्वॉल्व होने लगे हैं, लेकिन इनकी जो ट्रेडिशनल पारंपरिक बिलीव्स और प्रैक्टिसेस हैं वो अभी तक चेंज नहीं हुई हैं, वो वैसी की वैसी ही देखी जाती हैं। ग्रीनलैंड के Eskimos ने अपनी एक फिशिंग इंडस्ट्री स्टार्ट की है, मेडिकल सर्विसेज और लोकल सेल्फ गवर्नमेंट भी वहाँ पर अब देखी जाती हैं। साथ ही साथ Eskimos ने अब थोड़ा अपना इंटरेस्ट जो है फ़र ट्रेड में भी देखा है, फ़र ट्रेड भी वो करते हैं और अपने यूज़ से ज़्यादा, मतलब जितना फ़र उनको यूज़ करना है उससे ज़्यादा ये लोग इकट्ठा करते हैं और फिर वो इसका ट्रेड यानी व्यापार करते हैं। सो, अगर Eskimos की लाइफ और उनकी सोसाइटी को मैं कंक्लूड करूं तो बेसिकली Eskimos एक ऐसे ग्रुप है, ऐसा ग्रुप ऑफ पीपल है जो कि हम लोग को ये एक्सप्लेन करता है कि कैसे लिमिटेड रिसोर्सेज को यूज़ करके इतने हार्श कंडीशंस को फेस करके कैसे अपने जीवन को रहना है, कैसे इतने लिमिटेड रिसोर्सेज को यूज़ किया, जो रिसोर्सेज मिल रही हैं उनका बेस्ट यूज़ कैसे करना है, ये सब चीज़ें हम लोग को Eskimos सिखाते हैं। लेकिन साथ ही साथ Eskimos के साथ बहुत बड़ी प्रॉब्लम भी है कि इनके लाइफ में इतना स्ट्रगल है, इतना ज़्यादा सर्वाइवल का स्ट्रगल है, जिसकी वजह से इनको इतना टाइम ही नहीं मिलता है कि वो अपनी हायर नीड्स को पूरा कर सकें और उनका डेवलपमेंट हो। उनकी लाइफ में खाने को ठीक से नहीं है, पहनने को ठीक से नहीं है, सो उनकी हायर नीड्स के बारे में वो सोचते ही नहीं है। लास्टली जो उनकी लाइफ है वो काफ़ी चेंज हो रही है अब, लेकिन जो आर्कटिक रीजन का Physical एनवायरनमेंट का रोल है उनकी लाइफस्टाइल में वो कभी नहीं चेंज हो सकता, कभी भी बदल नहीं सकता। बहुत ही बड़ा रोल प्ले करता है ये Physical एनवायरनमेंट उनके लाइफस्टाइल को। So here we come to the end of the video. Human geography की और वीडियोस देखने के लिए आप मेरी ह्यूमन ज्योग्राफी की Playlist को ज़रूर फॉलो करिएगा। वीडियो में कोई भी कन्फ्यूजन हो, कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ इन्हें मेंशन कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। और अगर आप मेरे सोशल मीडिया से जुड़ना चाहते हो तो प्लीज़ मेरे Instagram को फॉलो करो, जो कि मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है। Thank you for watching. Jai Hind, stay safe and stay healthy.